दोस्तों, जैसा कि आपने अभी स्क्रीन पर देखा कि सिग्नल की स्ट्रेंथ और क्वालिटी बिल्कुल परफेक्ट है, फिर भी weak signal बना हुआ आ रहा है, पिक्चर बार बार कट रही है। ये जो प्रॉब्लम आती है वो किस वजह से आती है, चलिए आज आपको मैं बताऊंगा। इस सेट बॉक्स को मैं खोल के यहाँ पर बिल्कुल सामने लेके आया हूँ। अब यहाँ पर सबसे पहले तो देखिए, ये जो जितनी भी डस्ट है उसको क्लीन करना है। उससे पहले मैं आपको वोल्टेज ज़रूर दिखाना चाहूँगा। ये जो प्रॉब्लम आती है ये आती है 3.3 वोल्टेज की कमी की वजह से। अच्छा, यहाँ पर वोल्टेज को चेक करने के लिए मैं इसकी ब्लैक प्रोब को ग्राउंड कर दूंगा। ग्राउंड मीन्स इसमें बॉडी में कहीं पर भी टच कर लेना है, या फिर इधर पे जहाँ पर जी लिखा हुआ है उस पर टच कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर जो ये सबसे फर्स्ट वायर इधर से है वो है 3.3 वोल्ट की। आप देखिए यहाँ पर 3.0 वोल्ट बन रही है, 3.3 प्रॉपर नहीं है। अब यही वायर यहाँ पर कार्ड पर जाती है इस जगह पर, तो अब यहाँ पर चेक करेंगे हम, अब यहाँ पर कितनी वोल्टेज है आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर 3.0 वोल्ट आ रही है, यहाँ पर 2.8 वोल्ट आ रही है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक वोल्टेज 0.2 यहाँ पर रह गया है, मतलब कम हो गया है। यानी कि इस वायर का रेजिस्टेंस भी बढ़ गया है, जिसकी वजह से वोल्टेज यहाँ पर प्रॉपर नहीं पहुँच पा रही है। अब यहाँ तक प्रॉपर अगर वोल्टेज नहीं पहुंचेगी तो क्या होगा, weak signal आएगा, कभी-कभी nosignal भी आ जाएगा। अगर आप चैनल सर्च भी करोगे तो प्रॉपर चैनल इसमें नहीं आएंगे। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो हम करते क्या है कि इधर पे एक रेगुलेटर दिया है, इसको क्लीन करूंगा अभी थोड़ी देर में, ठीक है। यहाँ पर एक रेगुलेटर दिया गया है, इस रेगुलेटर के टॉप में हमें चेक करना है कि वोल्टेज असल में बन कितना रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके टॉप वाली पिन पर वोल्टेज हमें मिल रही है 1.7 वोल्ट, इतना ही लगभग इसमें मिलती है, 1.7 या फिर 1.8 वोल्ट इस रेगुलेटर में मिलनी चाहिए। अगर नहीं मिल रही है तो फिर आपको इस रेगुलेटर को चेंज करना पड़ेगा। लेकिन इससे पहले हमें ये जो प्रॉब्लम इस वोल्टेज की आ रही है उसको सही करना है। तो चलिए पहले इसको क्लीन करता हूँ और इसकी वोल्टेज को मैं सही करना बताता हूँ। फाइनली इसे मैंने क्लीन कर लिया है। अब इसमें वोल्टेज चेक करते हैं, 3.0 वोल्ट अभी भी वही है, इस तरफ 2.8 वोल्ट, यानी कि अभी भी वोल्टेज इसमें जो पहले थी वही शो कर रही है। अब देखिए ये वोल्टेज सही कैसे होगी, तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं मैं आपको बताऊंगा। इनमें कुछ डायोड्स ऐसी होती है जिनके वीक पड़ जाने की वजह से या फिर कैपेसिटर के ख़राब हो जाने की वजह से या वीक हो जाने की वजह से ये वोल्टेज की प्रॉब्लम आती है। देखिए मैं नोट करवा देता हूँ आपको, ध्यान रखिएगा। 3.3 वोल्ट के लिए नंबर वन यहाँ पर एक ये डायोड लगी होती है, एक यहाँ पर देखिए यहाँ से फोर्थ नंबर की डायोड लगी हुई रहती है, एक ये डायोड है, ठीक है, एक दो तीन ये डायोड्स हैं और ये कैपेसिटर है।
या तो एक जो हम बता रहे हैं वो कैपेसिटर वीक होगा, या फिर ये डायोड, या फिर ये डायोड, या फिर ये डायोड हमारी ख़राब होगी या कमज़ोर होगी, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। अब यहाँ पर होता क्या है कि ये ये बड़ी डायोड ये पाँच वोल्ट बनाती है और पाँच वोल्ट के लाइन पर फिर सीरीज में दो डायोड को लगाकर 3.3 वोल्ट बना दिया जाता है। यानी कि ये डायोड पे हमें सबसे पहले वोल्टेज चेक करनी है, क्या ये पाँच वोल्ट प्रॉपर। अच्छा, इससे पहले हम एक बार इसको साफ करके भी देख लेते हैं और इसको निकाल के अगर आप चेक करेंगे ना तो वोल्टेज आपको ज़्यादा ही बताएगा। यहाँ पर अगर आप इसको खोल के चेक करेंगे इस तरीके से तो वोल्टेज आपको, ये देखिए, वोल्टेज आपको ये प्रॉपर बताएगा, लेकिन कार्ड में लगाने के बाद वोल्टेज फिर लोड पे वोल्टेज घट जाता है। अभी चेक कर लेते हैं, एक बार इसको निकाल लिया। कभी कभी कार्बन वगैरह भी आ जाता है जिसकी वजह से वोल्टेज अभी भी वही है 2.8 वोल्ट। अभी यहाँ पर सबसे पहले हमारा काम क्या है कि इस बड़ी वाली डायोड पे वोल्टेज चेक करना है। तो चलिए पहले बड़ी वाली डायोड पे वोल्टेज चेक करते इधर पे, इसमें 4.10 4.9 वोल्ट यहाँ पर बता रहा है, यानी कि जो 5 वोल्ट है ये डायोड प्रॉपरली बना रही है, लेकिन इस डायोड के बाद फिर ये दो जो डायोड लगी हैं इनमें, जो वन एन तिरपन निन्यानवे लगी है, उनमें ही खराबी होने की वजह से ऐसा हो रहा है। अब ये डायोड देखनी है कि हीट हो रही है कि नहीं। ये बहुत ज़्यादा अगर हीट होती है तो इनमें से जो डायोड ज़्यादा हीट हो रही है उसको आपने रिप्लेस कर देना है। अभी यहाँ पर ये डायोड जिसका कैथोड पॉइंट ऊपर को है उसको भी हम वोल्टेज चेक करेंगे। सबसे पहले नीचे चेक करेंगे तो यहाँ पर 4.8 वोल्ट बता रहा है। इसके बाद फिर वोल्टेज थोड़ा सा ड्रॉप होगी, फोर पॉइंट सॉरी 3.9 हो गया है। फिर इधर पे हम चेक करेंगे 3.9 यहाँ पर दिखा रहा है, इधर पे आ रहा है 2.5। सबसे पहले तो मैं इस वाली डायोड को और इस वाली डायोड को एक एक करके हम चेंज करके देखेंगे, वोल्टेज में अंतर आता है कि नहीं वो चेक करेंगे। डिटेल्स इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर आप समझेंगे तो जो फॉल्ट इससे रिलेटेड आएगा वो आसानी से आप ठीक कर पाएंगे। तो चलिए फिर इस सप्लाई को बाहर निकालता हूँ। इस सप्लाई को मैंने बाहर निकाल लिया और इस डायोड को हम बाहर करके इसको एक बारी चेंज कर लेते हैं, यानी कि इसकी जगह पे हम सही वाली डायोड्स को लगाएंगे। एक बार इस डायोड को मैं बाहर कर लेता हूँ, ठीक है, इसको उठा लिया है, इसके ऊपर ही दूसरी डायोड में लगाकर एक बार चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एक डायोड है जो कि वन एन तिरपन निन्यानवे नंबर की है, तो उसको मैं इसकी जगह पर रिप्लेस कर देता हूँ। चलिए, कैथोड एनोड को देखते हुए आपने लगाना है, जैसे कि डायोड में सिम, नीचे सिंबल बना हुआ है उसी हिसाब से आपने डायोड को मैच करके इसमें लगा लेना है। इसके लिए अब इसमें वोल्टेज हम चेक करते हैं। ऑन कर लिया है और यहाँ पर इसको ग्राउंड कर लेते हैं और वोल्टेज चेक करते हैं। 3.1 वोल्ट इम्प्रूवमेंट हुआ है वोल्टेज में।
और अगर हम इस डायोड को भी चेंज करें तो वोल्टेज हमारी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। इस इस वाली डायोड को भी हम चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर हाँ हालाँकि अंतर काफ़ी आया है इसमें वोल्टेज का, अभी भी इम्प्रूव हो चुकी है वोल्टेज। देखिए 3.1 वोल्ट समथिंग आ रही है। तो अब इसको एक बार हम इस डायोड को भी चेंज कर लेते हैं, जो हम बता रहे थे आपको वन एन तिरपन निन्यानवे, यहाँ पर दो तिरपन निन्यानवे होती है, एक ये वाली होती है और एक ये वाली। तो चलिए चेंज करते हैं। नहीं, और दूसरी डायोड को चेंज करने के लिए जब मैंने इस डायोड को ध्यान से देखा तो इस डायोड को नीचे वाले प्रिंट में एक प्रॉब्लम देखने के लिए मुझे मिली, जो कि रीजन ये भी होता है। आप देखिएगा ये अपनी जगह छोड़ रहे हैं बार बार ही, यानी कि ये जो इसका टर्मिनल है ये देखिए लूज हो गया है। इसको हम एक बार सोल्डरिंग करके देख लेते हैं। इसका जो पॉइंट है वो लूज यहाँ पर दिखा रहा है, तो सोल्डरिंग करके देख लेते हैं। कभी-कभी ये भी कारण हो जाता है जिसकी वजह से वोल्टेज ड्रॉप करती है बहुत बार। तो जो चीज़ हम यहाँ पर देख पा रहे हैं पहले उसी पर हम काम करेंगे। उसके अगल बगल वाली डायोड्स को भी हम सोल्डरिंग कर देंगे, जो कि हल्का सा मुझे लग रही कि ये बाद में दिक्कत कर सकती है। तो ये भी, ये वाली भी प्रॉब्लम में है अभी, उसको भी ठीक करते हैं। तो लगभग जो भी चीज़ें हैं मुझे यहाँ पर कमी इसमें लगी उसमें मैंने काम कर लिया है। और अब देखते हैं कि ये सॉल्यूशन हुआ कि नहीं। नहीं होगा तो फिर उस डायोड को चेंज कर ही लेंगे हम। इसको जूम डाउन कर लिया है और यहाँ पर एक बार हम वोल्टेज चेक करते हैं। फाइनली वोल्टेज देखिए बन गई है 3.123। इनमें से कोई भी वोल्टेज बन रही हो तो आपका काम 100% हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी कमी और है, यहाँ पर वोल्टेज तो बन रही है लेकिन इधर तक भी हमें वोल्टेज प्रॉपर बनानी है। यहाँ पर बन रही 3.2 वोल्ट और यहाँ पर 3.0 वोल्ट। तो एक काम और इसमें करना है, इस वायर को कट कर लेना है और यहाँ से यहाँ तक एक वायर को अलग से हमें सोल्डरिंग कर देना है। या फिर एक काम ऐसा करना है, या फिर आप इस एक डायोड के यहाँ से एक वायर उठा के इस रेगुलेटर पे दे सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं। या फिर यहाँ से यहाँ तक अलग से हम वायर पहले इसको कट कर लेते हैं। चलिए इसको मैंने ऑफ कर लिया है और इस वायर को हमने कट कर लिया है। ये वायर का रेजिस्टेंस इंटरनली बढ़ गया है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमें इधर पे फेस करना पड़ रहा है। यानी कि वोल्टेज यहाँ पर तो हमने बना दी लेकिन वहाँ तक नहीं पहुँच पा रही है। तो फिर आपने ये काम यहाँ पर कर लेना है। देखिए अब हम अलग से एक वायर लेंगे। एक छोटी सी वायर का मैंने टुकड़ा ले लिया है और यहाँ पर क्या काम करना है उसमें देखिएगा, इसके एक सिरे को हम ये डायोड जो हमने अभी लगाया था उसके कैथोड के साथ में हम इस तरीके से सोल्डरिंग करेंगे।
चलिए इसको भी करते हैं। पहले दूसरे सिरे को हम यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेते हैं। जो वायर का हमने तोड़ी थी हल्का से छीली भी है, तो उसमें हमने इसको एक ऐसे सोल्डरिंग कर लेना। पहले ऐसे सोल्डरिंग कर लिया है और इसके दूसरे सिरे को हम डायोड के यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेंगे। अब यहाँ से डायरेक्ट वहाँ तक 3.3 वोल्ट पहुँच जाएगा। बीच में जो वायर ख़राब थी उसको हटा दिया हमने। इसे मैंने सोल्डरिंग कर लिया डायोड के साथ में। अब ध्यान से दिखाता हूँ आपको। देखिए जो पुरानी वायर थी हमने कट कर ली 3.3 वोल्ट की, यहाँ से यहाँ तक वाली। उसके बदले हमने डायोड के इस सिरे से वहीं तक एक वायर हमने जोड़ दी है। देखिए अब हम वोल्टेज आपको चेक करवाते हैं। एक चीज़ और आपको बताऊंगा इसमें, पहले वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, एक सेकंड, मैंने ऑन नहीं किया अभी सप्लाई को, सप्लाई को ऑन कर लिया है और वोल्टेज यहाँ पर आपको दिखाता हूँ 3.23 वोल्ट ये देखिए एक्यूरेट बन रही है। और यहाँ पर दिखाता हूँ वोल्टेज कितनी बन रही है, ये देखिए 3.1 से ऊपर आ रही है, परफेक्ट है। और इसको मैं पहले इधर ग्राउंड देता हूँ। अब हम चेक करेंगे, ये देखिए 3.3 नहीं बल्कि 3.2 है, बिल्कुल सही है। 3 2 1, 3.1 से 3.3 तक होना ज़रूरी है, तभी परफेक्टली काम करेगा। अब इसमें weaksignal की जो समस्या है वो बिल्कुल अभी आपको चेक करवा दूंगा टीवी पे। और यहाँ पर जब ये प्रॉब्लम आती है तो डायरेक्ट 3.3 वोल्ट चेक करने से पहले आपको 5 वोल्ट ज़रूर चेक करनी है। आपको यहाँ पर 4.5 वोल्ट से ऊपर मिलनी चाहिए, सप्लाई को कार्ड के साथ पर कनेक्ट करने पर 4.5 से ऊपर मिलनी चाहिए। अगर 4.5 से ऊपर नहीं मिलती या 4.8 नहीं मिलती है या बहुत कम मिलती है तो पहले आपने 5 वोल्ट पे काम करना है। ये 5 वोल्ट पे काम कैसे करना है, आपको ये कैपेसिटर जो कि 1000 माइक्रोफैराड से ऊपर का होता है वो चेंज करना है। और यहाँ पर एक डायोड जो बड़ी वाली डायोड होती है एस आर तीन सौ साठ, ये वाली, इसको चेंज कर लेना अगर 5 वोल्ट प्रॉपर नहीं बन पा रही है तो, क्योंकि 5 वोल्ट से ही 3.3 वोल्ट बनती है। अगर 5 वोल्ट प्रॉपर है, 4.5 6 7 8 से ऊपर है, तो फिर आपने 3.3 वाली लाइन पे काम करना है, जो कि मैंने आपको बताया। ये दोनों डायोड्स आपने रिप्लेस कर देनी है। और यहाँ तक आपको ये वायर अगर प्रॉब्लम कर रही है तो वायर को भी चेंज कर लेना है, या कनेक्टर अगर मिल रहा हो अलग सा वो चेंज कर लेना है। और उसके बाद भी समस्या नहीं बन पा रही हो तो ये रेगुलेटर पे वोल्टेज जरूर चेक करनी है, रेगुलेटर के टॉप पे वोल्टेज चेक करनी है, जो कि आपको इस तरीके से वोल्टेज 1.7, 1.8 समथिंग मिलनी चाहिए। अगर यार रेगुलेटर पे वोल्टेज प्रॉपर नहीं बनेगी तो रेगुलेटर चेंज कर लो, क्योंकि रेगुलेटर से ही हमारा प्रॉब्लम थर्ड नंबर में आती है। तो चलिए इसको लगा के आपको दिखा देता हूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर लेना। डिटेल बता दी, डिटेल से बता रहा हूँ तो मेरे ख्याल से आप काफ़ी अच्छी तरह समझ भी पा रहे होंगे। आपको लंबी वीडियोस पसंद है या फिर छोटी वीडियो बताइए। मैं इस चीज़ को सिर्फ एक मिनट में भी कंप्लीट कर सकता था, लेकिन जो चीज़ अभी मैं डिटेल से बता रहा हूँ उससे अगर एक बार ही आप सीख लेंगे तो आपको बार बार है ना वीडियोज हर फॉल्ट पे सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, ये 3.3 वोल्ट एक ऐसी चीज़ है, इसकी प्रॉब्लम की वजह से सेट डेड हो जाता है, nosignal आता है, weaksignal आता है और ज़ीरो ज़ीरो बनने लगता है। इसके डिस्प्ले पे ई, या ज़ीरो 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 इस तरीके से फॉल्ट्स आने लगते हैं। यही सबसे मेन चीज़ है, ये स्टैंड बाई के लिए जा रही है और यही सिग्नल के लिए, सिग्नल आईसी को और सब जगह के लिए सभी आईसीज को ऑन करने के लिए 3.3 वोल्ट या 1.7 वोल्ट जा रही है, ठीक है। ये चीज़ आपको तो चलिए आप ले, ले चलता हूँ टीवी स्क्रीन पर, वहाँ पर देखिए किस तरीके से सॉल्यूशन हुआ है।